सो, दोस्तों अगर आप स्मार्टफोन का यूज़ करते हैं तो आप सभी के फ़ोन में एक फोल्डर ज़रूर होता है message का। और यहाँ पर दोस्तों आपके फ़ोन में जितने सारे मैसेजेस होते हैं वो आते हैं। लेकिन दोस्तों आप जब भी इस एप्लीकेशन को ओपन करते हैं जहाँ पर आपके message होते हैं तो आपको बिल्कुल सिंपल सा सादा सा यहाँ पर देखने को मिलता है। तो ऐसे में दोस्तों आज की वीडियो के अंदर हम आपको आपके फ़ोन की एक ऐसी trick बताने जा रहे हैं जिससे दोस्तों आप अपना जो message है यहाँ पर आप अपनी मनपसंद फ़ोटो लगा सकते हैं बैकग्राउंड में। और उसके बाद दोस्तों आप जब भी अपने message के इनबॉक्स को ओपन करेंगे तो आपका इनबॉक्स जो है इतना ज़्यादा प्रोफेशनल लगेगा, यूनिक लगेगा कि अगर कोई भी फ्रेंड होगा, रिलेटिव होगा, आपके message बॉक्स को देखेगा तो 100 परसेंट चौंक जाएगा और आपसे पूछेगा जरूर कि भाई इस trick को कैसे किया। तो दोस्तों अगर आप भी अपने फ़ोन के जो message है यहाँ पर अपनी फ़ोटो को लगाना चाहते हैं तो इसके लिए इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना। उसके बाद दोस्तों आप कोई सा भी फ़ोन यूज़ कर रहे हो, हर एक फ़ोन में ए टू जेड आप अब फोटो लगा पाएंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों वीडियो शुरू करें उससे पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि सबसे पहले आप इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और दोस्तों अपने Friends के साथ व्हाट्सएप पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करना। साथ ही दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करना, क्योंकि हमारे channel पर आपको ऐसा ही कंटेंट सीखने के लिए मिलता रहेगा। आप जैसे इतना कुछ कर लेते हैं तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। सो दोस्तों जैसा कि मैंने शुरुआत में बताया, अगर आप भी अपने फ़ोन के message बॉक्स में अपनी फ़ोटो लगाना चाहते हैं तो आप कोई सा भी फ़ोन यूज़ कर रहे हो, आप हर एक फ़ोन के अंदर बहुत ही ईजिली फ़ोटो लगा पाएंगे। तो इसके लिए दोस्तों आपको अपने फ़ोन के अंदर एक सेटिंग करनी है। सबसे पहला काम दोस्तों क्या करना है आपको, आपको अपना message बॉक्स ओपन कर लेना है। और यहाँ पर दोस्तों ऊपर आपको थ्री डॉट दिखाई दे रही है, थ्री लाइन दिखाई दे रही है, कहीं पर भी लेफ्ट या राइट साइड में होगी तो उस पर आपको टाइप कर देना है। और यहाँ पर आपको चूज थीम्स का ऑप्शन दिखाई देगा, तो यहाँ पर आपको टैप करना है और यहाँ पर light dark and system default, तो आपको इसे डार्क पर इस तरीके से सेट कर देना है, ओके। और यहाँ पर ओके कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ से जो है बाहर निकल आना है। अब दोस्तों आपका इतना काम हो चुका। अब दोस्तों आपको प्ले स्टोर से एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी होगी। एप्लीकेशन का नाम क्या है, कैसे डाउनलोड करना है, ये मैं आपको वीडियो के लास्ट में बता दूंगा। सबसे पहले दोस्तों आपको इस एप्लीकेशन को जो है ओपन करना है। तो सबसे पहले मैं इस एप्लीकेशन को ओपन करता हूँ। अब दोस्तों आप जैसे इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे आपके सामने ऐसा कुछ यूजर इंटरफेस दिखाई देगा। तो यहाँ पर आपकी फ़ोन में ये सेटिंग ऑन होगी, तो इस तरीके सबसे पहले इसे बंद कर देना है ग्रिड ओवरले की। और यहाँ पर आपको मोकअप ओवरले की सेटिंग मिल जाएगी, तो इसे आपको इस तरीके से ऑन बंद रहेगी, तो आपको इसे इस तरीके से ऑन कर देना है, ओके। अब यहाँ पर दोस्तों आपको करंट मोकअप का ऑप्शन दिखाई देगा और यहाँ पर पोर्ट्रेट और लैंडस्केप दो ऑप्शन दिखाई देंगे, तो आपको पोर्ट्रेट वाले ऑप्शन पर टैप करना। अब दोस्तों सीधे आपकी गैलरी में लेकर जाएगा। आप जिस भी फोटो को लगाना चाहते हैं आपको वो फोटो सिंपली सेलेक्ट कर लेनी है।
और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको इसकी कंट्रास्ट ब्राइटनेस वगैरह सेट कर देनी है। और उसके बाद दोस्तों अब आपको कुछ नहीं करना, आपकी फ़ोटो जो है लग चुकी है। अब सिंपली आपको अपने message inbox में चले जाना है। और अब दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी फ़ोटो लग चुकी है, जो कितनी ज़बरदस्त, कितनी यूनिक लग रही है हमारे मैसेज के इनबॉक्स में। तो दोस्तों आप भी कुछ इस तरीके से बड़ी ही आसानी से अपने मैसेज बॉक्स में अपनी फ़ोटो लगा सकते हैं और अपने दोस्तों को चौंका सकते हैं। अब दोस्तों अगर आपको इस फोटो को हटाना है, इस फोटो को बंद करना है, तो आपको सिंपली फिर से उस एप्लीकेशन में चले जाना और यहाँ से आपको इस सेटिंग को इस तरीके से बंद कर देना है और अब आपकी फ़ोटो यहाँ से हट जाएगी। दोस्तों कुछ इस तरीके से आप भी बहुत ही आसानी से अपने मैसेज में अपनी फ़ोटो या किसी फैमिली मेम्बर की फ़ोटो या किसी भी फ़ोटो को लगा सकते हैं। अब दोस्तों बात करें इस एप्लीकेशन की, तो इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के लिए आपको अपना प्ले स्टोर ओपन करना है और प्ले स्टोर में आपको सर्च कर लेना है डिज़ाइनर टूल्स। तो दोस्तों ये वो एप्लीकेशन, छोटी सी एप्लीकेशन दोस्तों पाँच एम बी की और काफ़ी कमाल की एप्लीकेशन है। तो दोस्तों इस एप्लीकेशन की मदद से आप बड़ी आसानी से फ़ोटो लगा सकते हैं। दोस्तों यही था इस वीडियो में। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ ही चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए। आपका दिन शुभ हो।